श्री शिवाय नमस्तुप्यम स्वागत है आपका मेरे चैनल कुब्रेश्वर धाम सिहोर में आप सभी कैसे हैं आशा करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे आज मैं आपको अनन्त चतुर्दशी व्रत की कथा सुनाने जा रही हूँ अनन्त चतुर्दशी भादव मास के शुकल पक्ष की चतुर्दशी तिथी को पनाई जाती है इस दिन भगवान विश्नु की विशेश रूप से पूजा राधना की जाती है जो कोई भी अनन्त चतुर्दशी व्रत करते हैं और अनन्त चतुर्दशी व्रत की कथा सुनने का लेते हैं भगवान विश्नुजी शिग्र अतिशिग्र उनकी सारी मनुकामनाई पूर्ण करते हैं पूर्ण विश्वास और सची श्रद्धा के साथ यहां अनंत चतुरदशी व्रत करना चाहिए यदि आपने मेरा चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर और घंटी जेसा बेल आइकन दबाना बिलकुल नहीं भूले ताकि आपको मेरी सारी वीडियो मिलती रहे और आप कथा जरूर सुने क्यूंकि कथा सुनने मातर से भी फल की प्राप्ती होती है अब मैं आपको कथा सुनाना प्रारंब कर रही हूँ विश्नु भगवान की ज सुन्दर थो था ही अद्बूत भी था यह वहां यग्य मंडप इतना मनुरम था कि जल मथल की भिन्नता प्रतीत ही नहीं होती थी जल में स्थल था स्थल में जल की भाती प्रतीत होती थी बहुत सा उधानी करने पर भी बहुत से व्यक्ति उस अद्बूत मंडप में धोका खा चुके थे। एक बार कहीं से टहलते टहलते दुर्योधन भी उस यग्यमंडप में आ गए और एक तलाब को स्थल समझ उसमें गिर गए। में द्वेश उत्पन हो गया और उनने पांडवों से बदला लेने की ठान ली। उनके मस्तिक्ष में उस अपमान का बदला लेने के लिए विचार उपजने लगे। उनसे बदला लेने के लिए पांडवों को तुट क्रेडा में हरा कर उस अपमान का बदला लेने की सोची। उन्होंने पांडवों को जुवे में पराजित कर दिया पराजित होने पर प्रतिग्या अनुसार पांडवों को बारा वर्ष के लिए वनवास भोगना पड़ा वन में रहते हुए पांडव अनेक कस्ट सहन करते रहे एक दिन भगवान कृष्ण जब मिलने आए तब युदि तुम विधी पूर्वक अनन्त भगवान को व्रत करूं इससे तुम्हारा सारा कस्ट दूर हो जाएगा और तुम्हारा खोया राज्य पुनहा प्राप्थ हो जाएगा इस संधर्व में श्री कृष्ण ने उन्हें एक कथा सुनाई प्राचिन निकाल में सुमंत नाम का एक नेक तपस्वी भ्रामन था उसकी पत्नी का नाम दिख्षा था उसकी एक परम सुंदरी धर्म परायन तथा जियोतिर मै कन्या थी जिसका नाम शुशीला था शुशीला जब बड़े हुई तो उसकी माता दिख्षा की मृत्ति हो गई पत्नी के मरने के बाद सुमंद ने करकशा नामक इस्त्री से दूसरा विवा कर लिया शुशीला का विवा भ्रामन सुमंत ने कोडिन्य रिशी के साथ कर दिया विदाई में कुछ देने की बाद पर करकशा ने दामान को कुछ इटे और पत्थरों के टुकडे बान कर दे दिये कोडिन्य रिशी दुखी हो अपनी पत्नी को लेकर आश्रम की और चल दिये परंतु रास्ते में ही राथ हो गई वे नदी तट पर संध्या करने लगे शुशीला ने देखा वहाँ पर बहुत सी स्त्रिया सुन्दर वस्त्र धारण कर किसी देवता की पूजा कर रही थी शुशीला के पूछने पर उन्होंने विधी पुर्वक अनंत व्रत की महता बताई शुशीला ने वही उस व्रत का अनुष्ठान किया और 14 गाठो वाला डोरा हाथ में बांद कर रिशी कॉडिन्य के पास आ गई कॉडिन्य ने शुशीला से डोरे के बारे में पूछा तो उन्हें सारी बात बता दी उन्होंने डोरे को तोड़ कर अगनी में डाल दिया इससे भगवान अनंत जी का अपमान हुआ परिणाम मतह रिशी कॉडिन्य दुखी रहने लगे उनकी सारी संपत्ती नस्ठ हो गई इस धरिद्रताक का उन्होंने अपनी पत्नी से कारण पूछा तो सुशीला ने अनंत भगवान का डोरा जलाने की बात कही पश्याताप करते हुए रिशी कॉडिन्य अनंत डोरे की प्राप्ती के लिए वन में चले गए वन में कई दिनों तक भटकते भटकते निराश होकर एक दिन भूमी पर गिर पड़े तब अनंत भगवान प्रकट होकर बोले हे कॉडिन्य तुमने मेरा तिरिस्कार किया था उसी से तुमें इतना कस्ट भोग ना प्राप्त तुम दुखी हुए अब तुमने पश्याताप किया है मैं तुमसे प्रसन हूँ अब तुम अपना घर जाकर विधी पूर्वक अनंत व्रत करो चौदह वर्ष परियंत व्रत करने से तुम्हारा दुख दूर हो जाएगा तुम धन धन से संपन हो जाओगे कॉडिन्य ने वेसा ही किया और उन्हें सारे कलेशों से मुक्ती मिल गई श्री कृष्णे की आग्या से युदिस्टी ने भी अनंत भगवान का व्रत किया जिससे प्रभाव से पांडव महबारत के युद्ध में विजय हुए तथा चीरकाल तक राज्जी करते रहे इसी के साथ आमारी कथा यह समाप्त होती है बोलो श्यू भगवान जी की जै हो